पंजाब के fatehgarh sahib में इंजीनियरिंग कॉलेज में एक बर्थडे पार्टी में हुई झड़प के बाद विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया कि बिहारी छात्रों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया और बहुत ज़्यादा उन लोगों के साथ मारपीट की गई, जिसके बाद बहुत सारे छात्र घायल हो गए और स्थिति काफ़ी नाजुक जब बन गई उसके बाद Bihar पुलिस मुख्यालय सामने आया है। इसकी घटना की जानकारी जैसे ही मुख्यमंत्री Nitish Kumar को मिली, Nitish Kumar ने अधिकारियों को तुरंत आदेश दिया है कि बिहारी छात्रों को जल्द से जल्द मदद की जाए, उनको जितनी जल्दी हो सके उनको मदद करने का भरोसा भी दिया गया। इसके बाद Bihar पुलिस मुख्यालय ने एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है और Bihar पुलिस मुख्यालय ने एक प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की है, जो कि हम आपके अभी आपके स्क्रीन पे चल रहा होगा और हम आपको पढ़ के भी सुना रहे हैं। प्रेस विज्ञप्ति Bihar पुलिस मुख्यालय ने आज 5 जनवरी 2023 को जारी की है, जिसमें बताया गया है कि पंजाब के fatehgarh sahib में Bihar के छात्रों से संबंधित अद्यतन स्थिति। समाचार पत्रों तथा अन्य माध्यमों से यह सूचना आने पर पंजाब के बाबा बंदा सिंह बहादुर bbsb इंजीनियरिंग कॉलेज के हॉस्टल में Bihar के छात्रों पर स्थानीय लोगों के द्वारा हमला कर दिया गया है। Bihar पुलिस के द्वारा अविलंब संज्ञान लेते हुए अपर पुलिस महानिदेशक विधि व्यवस्था Bihar के द्वारा पंजाब राज्य के अपर पुलिस महानिदेशक विधि व्यवस्था से वार्ता कर स्थिति की जानकारी ली गई है, यानी कि हाई लेवल पर बातचीत की जा रही है ताकि Bihar के छात्रों को ज़्यादा से ज़्यादा मदद पहुंचाई जा सके और उन लोगों को पंजाब में जो अभी परेशानियां झेलनी पड़ रही है, जो दिक्कत हो रही है, वो ना हो नहीं पाए। आपको बताते चले कि बिहारी छात्रों पर हमला किया गया है और बिहारी छात्रों पर, बिहारी लोगों पर दूसरे दूसरे राज्यों में हमेशा हमले होते रहे हैं। अपर पुलिस महानिदेशक विधि व्यवस्था पंजाब स्थानीय थानाध्यक्ष तथा अन्य स्रोतों से ज्ञात हुआ है कि मंगलवार दिनांक 3/1/2023 की रात्रि में कॉलेज के हॉस्टल में Bihar के छात्रों के द्वारा बर्थडे पार्टी आयोजन के क्रम में हॉस्टल के सुरक्षा गार्ड के साथ झड़प हुई थी। इसके उपरांत गार्ड के समर्थन में कुछ स्थानीय लोग आ गए और दोनों पक्षों में मारपीट हुई, जिसमें दोनों तरफ के लोगों के घायल होने की सूचना है। Bihar के दो छात्रों के घायल होने की सूचना है। घायल छात्रों तथा अन्य की चिकित्सा करा दी गई है। घटनास्थल पर जिले के वरीय पुलिस अधीक्षक, थानाध्यक्ष सहित अन्य पदाधिकारी गए थे। अभी भी वहां पुलिस कैंप कर रही है। उस कॉलेज में Bihar, राजस्थान, उत्तर प्रदेश सहित कई अन्य कई राज्यों के छात्र पढ़ते हैं। वहां से किसी छात्र के पलायन की सूचना नहीं है। स्थिति सामान्य है। Bihar पुलिस के द्वारा भी लगातार वहां से संपर्क रखा जा रहा है ताकि स्थिति पर निगरानी रखी जा सके। bbsb इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्रों के द्वारा Bihar पुलिस के निम्नलिखित दूरभाष संख्या पर संपर्क किया जा सकता है। जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है वो हम आपको सुना रहे हैं, zero six one two double two nine four three one nine. हालांकि Bihar पुलिस मुख्यालय ने यह सूचना दी है कि छात्रों का पलायन नहीं हो रहा है, लेकिन हम लोगों को जो सूत्रों से जानकारी मिल रही है उसके अनुसार बिहारी छात्र डर के मारे पलायन कर रहे हैं।
वहाँ के स्थानीय लोग, वहाँ के छात्रों से ज़्यादा वहाँ के स्थानीय लोग बिहारी छात्रों के साथ उन्होंने मारपीट की है। और एक बिहारी कह के मजाक जो उड़ाया जाता है, गंदी एक मतलब राज्य सूचक इसको गाली आप कह सकते हैं, एक राज्य सूचक गाली दे करके हिंद समझ करके इन लोगों के साथ जो मारपीट की गई है। और इसके बाद Bihar पुलिस मुख्यालय ने प्रेस विज्ञप्ति जारी की। हालांकि सरकारी आंकड़ा आप लोग भी जानते हैं कि सरकार बहुत कुछ छुपाती है, लेकिन सच्चाई यही है कि Bihar के छात्रों के साथ बर्बरतापूर्ण तरीके से मारपीट की गई है और Bihar के छात्रों का पलायन जारी है। जो छात्र वहां पर फंसे हुए हैं वो डर के माहौल में हैं। विशेष जानकारी जैसे ही इस मामले में कोई नया अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।